delhi आबकारी नीति घोटाला मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने एक और व्यक्ति पर अपना शिकंजा कसा है। इस बार गिरफ्तारी गोवा से हुई है। ED ने विनोद चौहान नाम के व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। एक अधिकारी के मुताबिक चौहान पर गोवा में aam aadmiparty के प्रचार के लिए फंड ट्रांसफर करने का आरोप है। आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक विनोद चौहान पर आरोप है कि उन्होंने गोवा विधानसभा चुनाव के लिए aam aadmiparty के चुनाव अभियान के लिए साउथ ग्रुप द्वारा दी गई कथित रिश्वत के माध्यम से नगद धन ट्रांसफर किया है। आबकारी नीति से जुड़े धन शोधन मामले में ED ने यह 18वीं गिरफ्तारी की है। चलिए जानते हैं पूरा मामला। दरअसल के कविता के एक कर्मचारी के बयान के आधार पर एडवोकेट विनोद चौहान की गिरफ्तारी हुई है। के कविता के कर्मचारी ने 8 जुलाई 2023 को बयान दिया था, जिससे पता चला कि उसने अभिषेक बोइनपल्ली के निर्देश पर दिनेश अरोरा के कार्यालय से नकदी से भरे दो भारी बैग लेकर विनोद चौहान को दिया था। इसके बाद एक बार फिर उसने टोडापुर के एक पते से दो बैग कैश लेकर विनोद चौहान को दिया था। आरोपों के मुताबिक विनोद चौहान ने इसे हवाला के जरिए गोवा में चुनाव प्रचार के लिए aam aadmiparty को ट्रांसफर किया था। इस मामले में गिरफ्तारी का सिलसिला बहुत पहले शुरू हो गया था। आपके बड़े-बड़े नेता ED के शिकंजे में हैं। ED delhi के सीएम arvind kejriwal, पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया, बीआरएस नेता के कविता समेत कई शराब कारोबारियों और अन्य आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है। चलिए जानते हैं कि क्या है यह delhi शराब नीति घोटाला। दरअसल delhi में aam aadmiparty की सरकार ने 17 नवंबर 2021 को एक्साइज पॉलिसी लागू की थी। delhi सरकार ने इस पॉलिसी से राजस्व में पंचानवे हजार करोड़ रुपए की बढ़ोतरी का अनुमान लगाया था। इस पॉलिसी के लागू होने पर सरकार शराब के कारोबार से बाहर हो गई थी और इसे प्राइवेट कंपनियों के हवाले कर दिया गया था। इस पॉलिसी के मुताबिक delhi में कुल 32 जोन बनाए गए और हर जोन में शराब की अधिकतम 27 दुकानों को खोलने की मंजूरी दी गई। उस समय delhi सरकार के मुख्य सचिव नरेश कुमार को इसमें कुछ गड़बड़ी लगी तो उन्होंने ले गवर्नर वी के सक्सेना को रिपोर्ट सौंपी। बाद में एलजी ने cbi जांच की सिफारिश कर दी। इस मामले में cbi ने 17 अगस्त 2022 को पहली बार केस दर्ज किया। इस बीच delhi सरकार ने इस पॉलिसी को रद्द कर दिया। इसके बाद cbi और ED ने इस घोटाले की परतें खोलनी शुरू कर दी। कई ठिकानों पर छापे मारे गए और आरोपियों की गिरफ्तारी शुरू हो गई। दोनों एजेंसियों ने कोर्ट में चार्जशीट भी दाखिल की है। आरोपियों के मुताबिक इस पॉलिसी ने delhi सरकार को कथित तौर पर 2873 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। हालांकि aam aadmiparty इन आरोपों को नकार रही है।